प्यारे बच्चों, ConceptLive की तरफ से आपको hindi माध्यम में 10वीं क्लास के विज्ञान का एक अध्याय पढ़ाया जा रहा है जिसका नाम है वैद्युत धारा। विद्युत धारा से हम सभी परिचित हैं। हमारे घरों में जब भी ये विद्युत धारा या जिसे हम करंट कह देते हैं, वो जब भी आती है तभी जाके हम टीवी, पंखा, ट्यूबलाइट वगैरह का हम चला पाते हैं। इवन मोबाइल की चार्जिंग में भी विद्युत धारा का उपयोग से आप सभी परिचित हैं। तो आज हम उस वैद्युत धारा के चैप्टर के अध्याय के बारे में सीखेंगे। तो विद्युत धारा का ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर को जब हम पूरा कर देंगे तब आप विद्युत धारा व परिपथ को परिभाषित करना सीख जाएंगे, विभव व विभवांतर को समझ जाएंगे, परिपथ आरेख यानी जो सर्किट डायग्राम का चित्र होता है उसकी आप विवेचना करना सीख जाएंगे, Ohm के नियम का वर्णन करना भी मैं आपको सिखाऊंगा और उन सभी तथ्यों को समझेंगे जिन पर चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है। साथ ही प्रतिरोधकों की प्रणाली यानी कि श्रेणी क्रम एवं समांतर क्रम में उन प्रतिरोधों को जोड़ने की प्रणाली का भी हम यहाँ पे वर्णन करेंगे। और विद्युत धारा की वजह से जो भी ऊष्मीय प्रभाव होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं सर्दी के दिनों में हम पानी गर्म करने के लिए जो रॉड होती है उसको बाल्टी में डाल करके पानी गर्म करते हैं, या फिर ठंड से बचने के लिए रूम हीटर का इस्तेमाल करते हैं, तो वो सब विद्युत धारा पर आधारित आपकी मशीनें होती हैं जो कि ऊष्मीय प्रभाव पैदा करती हैं। तो चैप्टर को, अध्याय को शुरू करने से पहले विद्युत धारा के इन सभी उपरोक्त वर्णित बिंदुओं को हम यहाँ पर समझेंगे जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तब तक। तो आप सभी इन पॉइंट्स को लिख लें, समझ लें और पढ़ लें। हम अच्छे से जानते हैं कि किसी भी पदार्थ में तीन तरह के कण होते हैं। प्रोटॉन जो धनात्मक होते हैं, न्यूट्रॉन जिन पर कि कोई भी तरह का आवेश नहीं होता, और एक होते हैं इलेक्ट्रॉन, वो इलेक्ट्रॉन जो कि जिनका आवेश क्या होता है, ऋणात्मक होता है, और ये परमाणु के केंद्र के चारों ओर परिक्रमा करते हैं, जबकि प्रोटॉन जो होते हैं वो केंद्र में होते हैं। अब विद्युत धारा क्या है कि जब भी इलेक्ट्रॉन चालक के माध्यम से गति करेंगे तब विद्युत धारा उत्पन्न होगी।
तो अब हम विद्युत धारा को ही यहां पर समझने की कोशिश करेंगे। तो आप अच्छे से लिख लें, वैद्युत आवेश के प्रवाह की दर को ही हम विद्युत धारा कहते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, वैद्युत आवेश के प्रवाह की दर यानी कि एक सेकंड में कितना आवेश वहा है, उस मात्रा को हम वैद्युत धारा कहते हैं। ये वैद्युत धारा जो होती है वो दो तरीके की होती है। पहली का नाम है प्रत्यावर्ती धारा। हमारे घर के अंदर जो सरकारी बिजली आती है वो वाकई में प्रत्यावर्ती धारा ही होती है, इसको भी आप अच्छे से नोट करें। तो प्रत्यावर्ती धारा के लिए जो प्रतीक होता है वो इस तरीके का होता है, गोले के अंदर इस तरह का एक सांप जैसा साइन लगा दिया जाता है। तो ये किसको बता रही है? प्रत्यावर्ती धारा को, जिसको अंग्रेजी में एसी से यानी कि अल्टरनेटिंग करंट से शो करते हैं। तो जब प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में बहती है तो वो दोनों दिशाओं में बहती है। जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं तीर दिखाए गए हैं, यानी कभी तो ये इस तरह से बहेगी और कभी ये उल्टी दिशा में भी बहेगी, यानी कि आधे साइकिल में ये यदि इस तरफ से घड़ी की दिशा में जाएगी तो बचे हुए आधी साइकिल में ये घड़ी के विपरीत दिशा में भी चलेगी। तो प्रत्यावर्ती धारा इस तरीके की होती है। तो वह विद्युत धारा जो आगे व पीछे का मतलब यहां पर है जो दोनों दिशाओं में यानी घड़ी की दिशा में भी और घड़ी की विपरीत दिशा में भी जब बहती है तो उसको हम प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। दूसरी तरह की धारा यहां पर आपको दिष्ट धारा दिखाई गई है। तो दिष्ट धारा हमेशा एक ही दिशा में बहेगी, यानी कि प्लस से माइनस की तरफ। ये देखिए प्लस साइन दिखाया हुआ है, यहां से ये धारा माइनस की तरफ आएगी। तो जो भी बाजार से हम वो 5-6 रुपए वाला छोटा सा सेल खरीद के लाते हैं और अपने टॉर्च में या रिमोट में लगाते हैं, उन सब से कौन सी धारा निकलती है? दिष्ट धारा निकलती है। जबकि सरकार की तरफ से हमारे सॉकेट में या स्विचेस में जो बिजली आती है वो हमारी क्या होती है? प्रत्यावर्ती धारा होती है। प्रत्यावर्ती धारा काफी सस्ती पड़ती है, इसीलिए घर के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। दिष्ट धारा सेल के अंदर या मोबाइल के अंदर या इन्वर्टर बैटरी जो होती है उसके अंदर संग्रहित हो पाती है। तो यहां पर ये इलेक्ट्रॉन बहते हुए दिखाए गए हैं। ये इलेक्ट्रॉन माइनस से प्लस जा रहे हैं और इलेक्ट्रॉन की विपरीत दिशा में वैद्युत धारा को बहता हुआ माना जाता है।
तो आप इसको नोट करें, वैद्युत धारा जिसका कि प्रतीक I होगा वो होगा आपका आवेश प्रवाह की दर, आवेश प्रवाह की दर। तो आवेश को किससे दिखाते हैं? Q से दिखाते हैं, और समय को किससे दिखाएंगे? T से दिखाएंगे। तो कुल मिलाकर विद्युत धारा है वो आपकी Q divided by T से, या फिर आवेश, तो विद्युत धारा आवेश प्रवाह बटा लिया गया समय। इसके जब हम यदि मात्रक की बात करें तो आवेश का मात्रक होता है कूलाम और समय का मात्रक होता है सेकंड। इसलिए I का मात्रक किससे दिखाया जाएगा? कूलाम प्रति सेकंड से, जिसको कि हम एम्पियर भी कहते हैं। तो आप इन सबको अच्छे से नोट करते जाएं। विद्युत धारा का ये अध्याय में क्या है विद्युत धारा? आवेश प्रवाह की दर Q/T से दिखाएंगे। इसका जो मात्रक है वो होगा कूलाम प्रति सेकंड, जिसको कि हम एम्पियर भी कहते हैं, और न्यूमेरिकल करते वक्त एम्पियर को जस्ट पीछे पीछे ए से दिखा देंगे। तो मैं इसका एक छोटा सा क्वेश्चन आपके सामने लेके आता हूं। किसी तार से 10 कूलाम आवेश, कूलाम को सी से दिखा रहे हैं, 10 कूलाम आवेश आधे सेकंड में गुजरा हो, आधे सेकंड में गुजरा हो तो वैद्युत धारा का मान बताएं।
तो वैद्युत धारा का मान बताएं। तो अभी अभी हमने क्या देखा कि वैद्युत धारा का प्रतीक हमने I इस्तेमाल किया था, आवेश का प्रतीक हमने Q इस्तेमाल किया था, और ये समय को बता रहा है। तो टाइम कितना हो गया, आधा सेकंड, आवेश कितना हो गया 10 कूलाम, और वैद्युत धारा क्या है I। इन सबके बीच में क्या संबंध है ये भी हम थोड़ी देर पहले बता के आपको चुके हैं। तो बस यहां पर मान रख दें, Q का मान कितना है 10 कूलाम, समय का मान कितना है आधा सेकंड। तो ये जब ऊपर की तरफ चला जाएगा तो ये आपका आंसर आ जाएगा 20 एम्पियर को हम किससे दिखा देंगे, A से। तो इस तरीके से आप धारा का मान निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, आप इसको नोट कर लें। अब हम इसके बाद विद्युत विभव एवं विभवांतर को समझेंगे। तो विद्युत विभव एक अदिश राशि है जिसको कि V से दिखाएंगे हम आगे चल के, सिर्फ V से। विद्युत विभव V को इस तरह से परिभाषित किया गया है कि विभव ऊर्जा जो कण के आवेश से विभाजित करके प्राप्त की जाती है, यानी कि कार्य डिवाइडेड बाय आवेश। यानी जब भी ऊर्जा या कार्य को आवेश से आप विभाजित कर देंगे तो आपको विद्युत विभव प्राप्त होगा, जो कि एक अदिश राशि है जिसको कि हम V से ही दिखाएंगे। जहां पर प्लस आवेश होता है वहां पर हम विभव उच्च मानते हैं और जहां पर ऋणात्मक आवेश होता है वहां का विभव हम निम्न मानते हैं। अब विभव के बाद हम सीखेंगे विभवांतर, यानी विभव का अंतर। तो विद्युत विभवांतर जो होता है वो आवेश के प्रवाह की दिशा निर्धारित करता है। जैसे यहां पर उच्च तल दिखाया गया है, यानी पानी का इसमें तल ऊंचा है, इसमें पानी का तल नीचा है, तो पानी हमेशा उच्च से निम्न की ओर बहेगा। ठीक उसी तरीके से यदि यहां पर प्लस प्लस आवेश जमा हो, धनात्मक आवेश जमा हो, तो इसका विभव उच्च होगा, और यदि यहां पर माइनस आवेश जमा हो तो इसका विभव निम्न होगा। उस केस में भी धारा जो है प्लस से माइनस यानी धनात्मक से ऋणात्मक की तरफ जाएगी। ठीक वैसे ही जैसे यहां पर जल की मात्रा इसमें ज्यादा थी, इसमें जल की मात्रा कम थी, तो सारा जल इधर से बहता हुआ आपका इधर चला गया। तो हम इसमें बोलेंगे कि इसमें विभव अधिक है, इसमें विभव कम है, तो इनके बीच में एक विभवांतर है और उस विभवांतर की वजह से ही परिपथ में धारा बहेगी। जब भी हम कभी बाजार से एक नया सेल लेके आते हैं तो उसमें एक तरफ प्लस लिखा होता है, एक तरफ माइनस लिखा होता है। तो प्लस का मतलब है वो उच्च विभव पर है, माइनस का मतलब है वो निम्न विभव पर है, जिसको कि हम यहां पर समझाते हैं। अब तो बाजार से जब भी आप सेल लेके आते हैं जो 7-8 रुपए का जो आता है, इसमें एक तरफ प्लस लिखा होगा, एक तरफ माइनस लिखा होगा, और ज्यादातर जो रिमोट वगैरह में सेल डाला जाता है वो 1.5 वोल्ट का यानी 1.5 वोल्ट का होता है। जहां प्लस लिखा हुआ है इसका मतलब वो क्या हुआ, उच्च विभव। जहां माइनस लिखा हुआ है वो क्या हो गया आपका, निम्न विभव। तो प्लस वाले को मैं मान लो ए बिंदु मान लूं, निम्न विभव को मैं बी बिंदु मान लूं, तो ये कहना चाह रहा है बिंदु ए के विभव एवं बिंदु बी के विभव में कितना मान है, 1.5 वोल्ट। या इस V को हम किसके लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, विभव के लिए। तो यदि सिर्फ VA लिख दिया यानी कि ये क्या हो गया, A का विभव। तो सिर्फ VA लिख दिया मतलब ये क्या है आपका, A का विभव। जबकि ये जो पूरी राशि है ये क्या कहलाएगी, विभवांतर। किस किस के बीच का, A व B बिंदु के मध्य का विभवांतर। तो विभव किसी एक बिंदु का होगा और उसकी परिभाषा हमने पहले ही दे चुके हैं कि V is equal to कार्य बटा आवेश। तो विभव जो होता है किसी बिंदु का, मान लीजिए A बिंदु का निकाल रहे हैं, तो A तक किसी आवेश को लाने में किया गया प्रति एकांक आवेश का कार्य। तो प्रति एकांक आवेश को जैसे हमने Q का मान 1 रख दिया तो ये एकांक आवेश हो गया, ठीक है जी। तो जब Q का मान 1 रख देंगे तो आपका ऊपर सिर्फ WA रह जाएगा और यहां पर क्या मिल जाएगा, 1 मिल जाएगा। तो विभव क्या होता है, किसी भी एकांक आवेश को उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य। इसको ठीक से समझिए।
किसी भी बिंदु का विभव उस बिंदु तक किसी एकांक आवेश को लाने में किए गए कार्य के बराबर होता है। तो यहां पर ये सारे सूत्र लिख के समझा भी दिए गए हैं। यदि इस विभव के मात्रक की बात करें तो कार्य का मात्रक कौन होता है? जूल। और Q का मात्रक कौन होता है? कूलाम्ब। तो विभव का मात्रक हो जाएगा जूल प्रति कूलाम, जिसको कि हम क्या बोलते हैं? वोल्ट। तो जो V विभव है इसका मात्रक क्या होता है? वोल्ट। विभवांतर का मात्रक भी क्या होगा आपका? वोल्ट। तो वोल्ट को या तो आप ऐसे लिखें इंग्लिश में, hindi में ऐसे लिखेंगे, और सिंबलिक सिर्फ V लिख के दिखाया जाता है। तो कोई भी नया सेल जब बाजार से लाया जाता है तो उसके प्लस और माइनस के बीच में विभवांतर होता है। वही 6 महीने बाद जब सेल पुराना हो जाता है तो वो विभवांतर खत्म हो जाता है। यानी ठीक उसी तरीके से जैसे यहां पर भी पानी बहना कब बंद हो जाएगा? जब दोनों तरफ पानी का तल समान हो जाएगा, तो तलों के बीच का अंतर शून्य हो जाएगा। तो जिस तरह से यहां पर पानी नहीं बहता है, उसी तरीके से जब सेल पुराना हो जाता है तो उसका विभवांतर भी शून्य हो जाता है, जिसके चलते वो परिपथ में धारा नहीं बहाता, इसलिए हमारा रिमोट काम करना बंद कर देता है। जो एम्पियर हम मात्रक इस्तेमाल कर रहे हैं धारा के लिए, वो एम्पियर जो इकाई है वो इन वैज्ञानिक के नाम पर दी गई है। तो इन वैज्ञानिक का नाम क्या था? Andre Marie Ampere. तो धारा की इकाई का नामकरण इन्हीं वैज्ञानिक के नाम पर किया गया है, क्योंकि इन्होंने सन 1820 में एम्पियर का बल नियम सिद्धांत प्रतिपादित किया था। अब है परिपथ आरेख। परिपथ आरेख को इस तरह से समझिए कि यदि आपको अपने घर के अंदर एक फैन चालू करना है तो आप क्या करते हैं, स्विच जो होता है उसको ऑन करते हैं, यानी उसको दबाते हैं, तो वो एक परिपथ कहलाएगा। उस परिपथ में क्या क्या होगा, एक तो आपका स्विच जिससे आप उसे चला या बंद कर रहे हैं, एक उसमें क्या आ जाएगा पंखे का रेगुलेटर, और एक क्या हो जाएगा खुद पंखा, और साथ ही इस पूरे परिपथ को यानी इस बंद निकाय को आप बाहर से धारा भी देंगे जो हमको सरकार देती है।
तो हम उसी परिपथ आरेख की बात कर रहे हैं, यानी तारों एवं विद्युत यंत्र से बना हुआ एक परिपथ जो कि बंद होगा। तो उस विद्युत परिपथ को किसी योजनाबद्ध आरेख द्वारा किस तरह से व्यक्त कर सकते हैं, उसके लिए यहां पर कुछ ही प्रतीक दिए गए हैं। उन प्रतीकों को बना करके हम परिपथ आरेख को पूर्ण करते हैं। तो जब कभी भी आपके सामने इस तरह की ड्राइंग आए जिसमें एक लाइन बड़ी एक लाइन छोटी होगी, तो वो क्या कहला, किसकी होती है? विद्युत सेल की। तो ये जो बड़ी लाइन होती है वो प्लस को दिखाती है, जो छोटी लाइन है वो माइनस को दिखाती है। यानी जो बड़ी लाइन है वो उच्च विभव है, जो छोटी लाइन है वो निम्न विभव है। सेल किसी भी दिष्ट धारा वाले परिपथ का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि ये ही उसमें ऊर्जा की या धारा की मात्रा को पूर्ति करते हैं। बिना इसके किसी भी दिष्ट धारा का परिपथ में ऊर्जा का बहाव नहीं हो सकता है। अब विद्युत सेल के बाद अगला नंबर है बैटरी। आम बोलचाल की भाषा में हम सेल को भी बैटरी बोल देते हैं, जबकि मेरा यह कहना है सेल एक वचन होता है, बैटरी बहुवचन होती है। यानी किसी बैटरी के अंदर 4 सेल, 8 सेल, 10 सेल हो सकते हैं। जब कभी हम इन्वर्टर बैटरी की भी बात करते हैं तो उसके अंदर 6 सेल, 8 सेल या बैटरी की साइज के ऊपर निर्भर करता है। तो आप खुद उसको खोल के देखिएगा, उसमें अलग अलग ब्लॉक दिखते हैं। उसी तरीके से किसी टॉर्च में यदि हमने 3 सेल लगा रखे हैं तो उन तीनों सेलों के समूह को हम एक शब्द में बैटरी कहते हैं। तो अभी मैं अंत में ये बोल रहा हूं, सेल एक वचन है, यानी एक को हम सेल बोल रहे हैं, एक से ज्यादा सेल लेंगे तो वो बैटरी कहलाएगी। स्विच, ये बहुत छोटी सी बात है, ऑन या ऑफ करने वाला जो बटन होता है जिससे कि आप किसी कमरे में बिजली को चालू करते हैं, लाइट को चालू करते हैं, टीवी को चालू करते हैं, वो स्विच को हम किसी भी परिपथ आरेख में इस तरीके से दिखाते हैं। इसका एक दूसरा प्रतीक भी होता है, वो मैं भी आपको दिखाऊंगा। कोई भी जो तार है जो विद्युत धारा को प्रवाह कर रहा है उसको हम एक सीधी लाइन से दिखाया करेंगे, जबकि एक जलने वाले बल्ब को हम इस तरीके से गोले के अंदर ये क्रॉस काट के दिखाएंगे। जो भी प्रतिरोध होगा अपने आप में, जो भी पंखा है, बल्ब है, टीवी, ये सब प्रतिरोधी हैं। तो उस टीवी को कि नहीं मेरे पास एलजी या सोनी का टीवी, उसको नहीं दिखाते, उस टीवी का प्रतीक वहां पर प्रतिरोधक के रूप में होगा और इस तरीके से उसको दिखाया जाएगा। अब प्रतिरोधक में भी दो तरीके होंगे, ये अचर होगा यानी इसका मान नहीं बदलेगा, पर जो चर प्रतिरोध होगा जिसका कि मान बदलेगा उसमें बीच में इस तरह से तीर दिखा देते हैं। अब चर प्रतिरोध क्या है? जैसे आपके पंखे का जो रेगुलेटर होता है जिसको कि घुमा घुमा करके आप सर्दी या गर्मी के मौसम के हिसाब से पंखे की गति को आप निर्धारित करते हैं, तो वो जो रेगुलेटर है वो अपने आप में ही चर प्रतिरोध या परिवर्तनीय प्रतिरोधक है।
परिपथ आरेख के अंदर आपको इस तरह के गोले में ए लिखा हुआ भी दिखेगा, तो वो एमीटर कहलाता है और इस एमीटर का काम धारा के मापन का है कि किसी परिपथ में कितनी धारा, 5 एम्पियर, 10 एम्पियर, कितनी धारा बह रही है, वो बताने का काम अमीटर का होता है। उसी तरीके से इस तरह के वृत्त में यदि आप V प्रतीक लिख के छोड़ देंगे तो वो आपका वोल्ट मीटर कहलाता है, यानी वोल्ट मीटर लगाया गया है उस परिपथ में। इसका काम किन्हीं दो बिंदुओं के बीच में विभवांतर नापने का होता है। तो आप किसी भी परिपथ आरेख में जो भी प्रतीक या मात्रक दिए जाएंगे उनको आप सब नोट कर लें, जिससे कि हम आगे चल के परिपथ को पढ़ सकें कि वहां पर सेल किसको कौन से चित्र से दिखाया जा रहा है, प्रतिरोध किस चित्र से दिखाया जा रहा है, बल्ब किस चित्र से दिखाया जा रहा है, वगैरह वगैरह। तो की ऑन ऑफ करने वाली को या तो इस तरह से भी दिखाते हैं, साथ ही इसको इस तरह से भी दिखाया जाता है। तो ये जो ऑन ऑफ करने वाला है या जो की है उसको हम इन दोनों तरीकों से दिखा सकते हैं। सेल ये हमने दिखाई दिया था, ये उसमें एक बड़ी लाइन होगी और एक छोटी लाइन होगी। इसको यहां प्लस और इसको यहां माइनस से भी दिखाया जा सकता है, यानी ये उच्च विभव पर है और ये निम्न विभव पर है। जब भी कोई मोबाइल डिस्चार्ज हो जाता है और जब हम उसको ऑन नहीं कर पाते तो वहां पर क्या हो जाता है, ये दोनों तरफ विभव का मान समान हो जाता है। इसलिए मैंने विभव समान होने का इस तरह से दिखा दिया है, दोनों रेखाएं बराबर हो गई। अब वो सेल काम नहीं करेगा या मोबाइल काम नहीं करेगा, पर जैसे ही आपने उस मोबाइल को चार्जिंग पे लगा दिया या इन्वर्टर बैटरी को चार्जिंग पे लगा दिया तो फिर कोई सी भी एक लाइन बड़ी हो जाती है, उस पर यानी धनात्मक आवेश का संग्रहण हो जाता है, और दूसरे वाली पर एक लाइन छोटी हो जाती है, यानी वहां पे ऋणात्मक आवेश का संग्रहण हो जाता है। इस तरीके से जहां पे धनात्मक आवेश इकट्ठे होते जाएंगे वहां का विभव उच्च हो जाएगा और जहां पर ऋणात्मक आवेश होंगे वो सब आपके निम्न विभव हो जाएंगे। तो ये सब वैद्युत धारा का पहला पार्ट था, जिसमें कि हमने आपको सिर्फ विद्युत धारा एवं विद्युत विभव एवं विभवांतर के बारे में बताया। Ohm's लॉ एवं प्रतिरोधों का संयोजन एवं धारा का ऊष्मीय प्रभाव हम वीडियो के दूसरे हिस्से में लेंगे। उम्मीद है ConceptLive का ये hindi अध्याय आपको पसंद आया होगा। शुक्रिया।